आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे 100 स्क्वायर फीट छत ढलाई करने में कितना मटेरियल लगेगा। मटेरियल बोले तो कितना cement लगेगा, कितना balu लगेगा, कितना gitti और कितना sariya लगेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए हैं, पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लाइक कीजिए। और चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
जैसा कि ये एरिया देख रहे हैं 10 फीट बाई 10 फीट का यह एक एरिया है जिसमें हमको छत ढलाई करना है। इसमें cement कितना लगेगा और इसमें सैंड कितना लगेगा, एग्रीगेट कितना लगेगा और स्टील कितना लगेगा और सबका वैल्यू क्या निकल के आएगा, हम इस वीडियो में पूरा जानकारी देंगे। जैसे ये देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक की जो थिकनेस है, जो हमारा छत ढलाई होगा वो स्लैब का जो थिकनेस रहेगा फाइव इंची रहेगा। तो आइए देखते हैं आगे। आगे जो cement cement का पहले निकालेंगे तो cement जो 100 स्क्वायर फुट जो एरिया है इसमें cement हमारा जो लगेगा वो स्लैब में लगेगा, यानी छत में लगेगा नौ बैग, और ये, ये चार बैग लगेगा किसमें, चारों तरफ जो साइड में बीम रहेगा उसमें लगेगा चार बैग बैग। तो ये टोटल बैग ऐड कर लेंगे। टोटल बैग जब ऐड करेंगे तो ये तेरह होगा, नौ चार तेरह। और जो ये रेट है, ये जो रेट मैं दिखाया हूँ, हमारे यहाँ जो cement का जो रेट चल रहा है ना, तीन सौ अस्सी रुपया पर बैग चल रहा है। तो तेरह बैग है तो इसको जब गुणा कर दीजिए आपस में, ये आएगा चार हज़ार नौ सौ चालीस। ये अमाउंट हो गया। यह cement का, cement का खर्चा आया चार हज़ार नौ सौ चालीस। उसी तरीके से हम balu का देखेंगे, जिसको सैंड बोला जाता है इंग्लिश में। तो स्लैब में लगेगा अठारह सी एफ टी, ये सी एफ टी में है, C F T cubic feet, अठारह फीट क्यूबिक फीट स्लैब में लगेगा और सात क्यूबिक फीट हमारा बीम में लगेगा। इसमें बीम भी इंक्लूड है। तो ये दोनों को अलग अलग मैं लिखा हूँ ताकि समझने में आपको आसान होगा। तो अठारह और प्लस सात यानी पच्चीस, पच्चीस सी एफ टी balu लगेगा सौ स्क्वायर फुट में। और पच्चीस सी एफ टी balu लगेगा तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए अपने एरिया का क्या balu का रेट चल रहा है। हमारे इधर है पचहत्तर रुपया पर फीट, तो पच्चीस से गुणा कर दीजिए, ये आ जाएगा अठारह सौ पचहत्तर balu का आ गया। उसी तरीके से हम gitti का देखेंगे। gitti का जो लगेगा स्लैब में लगेगा पैंतीस फीट और ये चौदह सी एफ टी किसमें लगेगा, बीम में लगेगा gitti. ये दोनों को ऐड कीजिए तो ये आएगा फोर्टी नाइन, उनचास। और हमारे यहाँ जो gitti का जो रेट है वह है पंचानवे रुपया। आप हमें कमेंट करके बताइएगा आपके यहाँ बिल्डिंग मटेरियल में क्या-क्या रेट चल रहा है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो इसको जब उनचास और पंचानवे में गुणा कर दीजिए, इसका जो खर्च आएगा चार हज़ार छः सौ पचपन रुपया गिट्टी का आया खर्चा। उसी तरीके से sariya का निकालेंगे तो sariya का निकालेंगे तो दस एम एम हम स्लैब में, दस एम एम स्लैब में डालेंगे तो स्लैब का पचहत्तर के जी आया। स्लैब में sariya लगेगा दस एम एम का पचहत्तर के जी। और ये जो अड़तालीस है, अड़तालीस के जी ये बीम का आया। चारों तरफ जो बीम रहेगा ना उसमें बारह एम एम का स्टील यूज करेंगे, बारह एम एम का, तो ये अड़तालीस के जी आया। और ये छब्बीस के जी क्या स्टीरप, स्टीरप जो चारों तरफ से घूम कर आता है ना, स्टीरप बोला जाता है उसको, तो स्टीरप आया छब्बीस के जी चारों तरफ के ये बीम मिला के। तो ये दस एम एम का पचहत्तर के जी, बारह एम एम का अड़तालीस के जी और स्टीरप आया आठ एम एम का, आठ एम एम का स्टीरप यूज करेंगे तो ये छब्बीस के जी आया। अब ये तीनों को ऐड कीजिए तो ये आएगा एक सौ उनचास के जी। हमारे यहाँ जो रेट है इसका पैंसठ रुपया है। तो इसके बाद से इसको जो कैलकुलेशन करेंगे तो ये आएगा नौ हज़ार छः सौ पचासी रुपया। उसी तरीके से हम लेबर खर्च निकालेंगे। इतना काम करने में लेबर खर्च क्या आएगा, तो लेबर खर्च जो आएगा एक सौ स्क्वायर फुट, हमारे उधर अस्सी रुपया पर की पर स्क्वायर फीट से छत ढलाई करते हैं, तो सौ स्क्वायर फुट है तो इसको गुणा कर दीजिए, आठ हज़ार हो गया। तो ये टोटल को ऐड करेंगे तो ये आएगा उनतीस हज़ार एक सौ पचपन रुपया। दस परसेंट हम एक्स्ट्रा खर्च जोड़ते हैं इसमें, तो दस परसेंट एक्स्ट्रा करेंगे तो दो हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये इसमें और ऐड कर दीजिए तो ये आ जाएगा टोटल अमाउंट बत्तीस हज़ार सत्तर। ये खर्चा आया, टोटल खर्चा आया बत्तीस हज़ार सत्तर। उम्मीद करते हैं कि आप वीडियो समझ गए होंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए नमस्कार।